सही? आप दलितों की बात नहीं रखना चाहते हो। और
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. राहुल गांधी ने मसाला खोजने की लत के शिकार मीडिया को एक बार फिर ऐसी झाड़ लगाई कि कैमरे के पीछे खड़े संवाददाता सहम उठे और सहम ही नहीं उठे, कुछ कुछ शर्मिंदा भी हो उठे।
फांसी दो, ये कानून के पर, पर है, ये मेरा काम नहीं है। पीटीआई थोड़ा नीचे मगर कानून लागू करवाना, दबाव डालना, वो मेरा काम है।
आखिर किसकी फांसी और किस दबाव की बात कर रहे थे लोकसभा के नेता प्रतिपक्ष? दरअसल राहुल गांधी अपने चुनाव क्षेत्र raibundeli पहुंचे थे और उनके निशाने पर थे uttarpradesh के मुख्यमंत्री yogiadityanath, क्योंकि वो एक दलित युवक की हत्या के मामले में अपने सजातीय आरोपी को बचाने के गंभीर आरोपों से घिरे हुए हैं। ऊपर से नेता प्रतिपक्ष का चुनाव क्षेत्र होने के कारण raibundeli में दलित युवक की हत्या का मामला तूल पकड़ता जा रहा है। कांग्रेस बुरी तरह हमलावर है। पीडीए का मामला होने की वजह से समाजवादी पार्टी ने भी सरकार को निशाने पर ले रखा है और भाजपा से जवाब देते नहीं बन रहा। ऊपर से आ गया है 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव। ऐसे माहौल में लोकसभा के नेता प्रतिपक्ष और पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी raibundeli के नसीराबाद में मारे गए दलित युवक के परिवार से मिलने पहुंचे। पत्रकारों ने घेर लिया। राहुल ने इसके बाद पहला आरोप जो लगाया वो ये कि इस मामले में हत्यारा इसलिए आजाद है कि मामला दलित परिवार का है।
मैं, मैं यहां पीछे नहीं हटूंगा, दलित परिवार है इसीलिए ये हो रहा है।
आपको बता दें कि राहुल गांधी दोपहर करीब 1 बजे अमेठी के हवाई अड्डे पर उतरे और वहां से सीधे raibundeli के नसीराबाद के लिए रवाना हो गए। उनके साथ प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अजय राय, कांग्रेस के uttarpradesh मामलों के प्रभारी अविनाश पांडे और सांसद प्रमोद तिवारी समेत कई प्रमुख नेता काफिले में शामिल थे। नसीराबाद के पिछवरिया गांव में 11 अगस्त को नवीन सिंह ने अर्जुन पासी की गोली मारकर हत्या कर दी थी। पुलिस ने इस केस में 6 आरोपियों को गिरफ्तार किया है, लेकिन मुख्य आरोपी नवीन सिंह अभी भी पकड़ से बाहर है। राहुल अर्जुन पासी के घर वालों से मिले और उनका दुख साझा किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि यहां जो भीड़ जमा हुई है वे सभी न्याय मांग रहे हैं। अर्जुन पासी के पूरे परिवार को डराया धमकाया जा रहा है और पुलिस मास्टरमाइंड पर कार्रवाई नहीं कर रही है। छोटे आरोपियों को पुलिस पकड़ रही है, जबकि मास्टरमाइंड को नहीं पकड़ा जा रहा है जानबूझकर। हम चाहते हैं कि हर वर्ग के लोगों का आदर हो, इसलिए हम यहां आए हैं। जब तक इस परिवार को न्याय नहीं मिलेगा हम इस मुद्दे को नहीं छोड़ने वाले हैं। राहुल गांधी ने कहा कि मेरी अर्जुन पासी की मां से बातचीत हुई।
उन्होंने बताया कि बेटा आरोपियों के बाल काटने जाया करता था। उन लोगों ने पांच छह बार से पैसे नहीं दिए थे। इस पर अर्जुन ने उन लोगों से पैसे मांगे। आरोपियों ने पहले तो अर्जुन पासी को टरकाने की कोशिश की, लेकिन जब वो इस पर भी पैसे मांगता रहा तो उसकी हत्या की योजना बना डाली। पुलिस के पास दी गई शिकायत के मुताबिक नाग पंचमी के दिन अर्जुन पासी का गांव के नवीन सिंह से झगड़ा हो गया था। दोनों के बीच कहते हैं मारपीट भी हुई थी। इसके बाद देर रात नवीन सिंह ने अर्जुन को बुलावा भेजा और अर्जुन जैसे ही राजा राम के घर के पास पहुंचा, असलहे से लैस नवीन सिंह ने उस पर फायर कर दिया। गोली लगने से अर्जुन की मौके पर ही मौत हो गई। नवीन सिंह फायरिंग के बाद साथियों समेत मौके से फरार हो गया, लेकिन योगी की बुलडोजर पुलिस अभी तक मुख्य हत्यारे को नहीं गिरफ्तार कर पाई है। राहुल गांधी ने यह कहकर मुख्यमंत्री yogiadityanath और bjp को बुरी तरह घेर लिया कि रायबरेली के SP मास्टरमाइंड पर कार्रवाई नहीं कर रहे, छोटे-छोटे लोगों को पकड़ रहे हैं। पुलिस और सरकार को अच्छी तरह पता है कि पीड़ित परिवार को धमकाया जा रहा है, वो दहशत में है, लेकिन यहां कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। लेकिन राहुल गांधी मीडिया पर क्यों भड़क उठे? मीडिया को लोकतंत्र और विविधता का ट्यूशन क्यों देने लगे? इसकी वजह यह है कि वो गए थे दलित परिवार से मिलने रायबरेली, जिसके एक सदस्य को गोली मार दी गई थी। आरोप लग रहे हैं कि आरोपी yogiadityanath की जाति का है, इसलिए पुलिस उस पर हाथ डालने से कतरा रही है। और मीडिया वाले बार-बार पूछ रहे थे कि कोलकाता की घटना पर आप क्या कहेंगे।
प्रोटेस्ट करते हैं एलओपी आपका क्या व्यू है? सुप्रीम कोर्ट ने डॉक्टर से अपना स्ट्राइक एंड करते हैं, एज एलओपी आपका क्या व्यू है?
इसी पर राहुल ने मीडिया के सामने वो आईना रख दिया जिसमें उसके कपड़े उतरे हुए नजर आते हैं, और वो है मीडिया का अंदरूनी जातिवाद। और जातिवाद से ज्यादा दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों, महिलाओं और अल्पसंख्यकों को लेकर उसकी नफरत और हिकारत।
आप मैं जानता हूं कि आप इस मामले को उठवाना नहीं चाहते हो, आप डिस्ट्रैक्ट कराना चाहते हो, ठीक है?
राहुल ने कहा कि मैं जानता हूं आपकी दिलचस्पी एक दलित की हत्या का मामला उठाने में बिल्कुल नहीं है, जो कि आपके बिल्कुल पास का मामला है, इसलिए एक ऐसे मामले की तरफ खींचना चाहते हैं जो यहां से डेढ़ हजार किलोमीटर दूर घटी है। दूसरे, आप दलितों का मुद्दा उठाने से हमेशा कतराते हैं, लेकिन मैं इस जाल में फंसने वाला नहीं हूं। मैं सिर्फ उसी मुद्दे पर बात करूंगा जिसे उठाने के लिए मैं यहां आया हूं। आपको जो सवाल करना हो कीजिए, लेकिन मेरे लिए इस मुद्दे की अहमियत इस वक्त सबसे बड़ी है।
क्योंकि आप, क्योंकि आप दलितों की बात नहीं रखना चाहते, सही? आप दलितों की बात नहीं रखना चाहते हो और मैं यहाँ दलितों की रक्षा करने आया हूँ, उनकी बात उठाने आया हूँ, इसलिए मैं डिस्ट्रैक्शन अलाउ नहीं करूंगा।
राहुल गांधी पहले भी मीडिया में भागीदारी का मुद्दा उठाते रहे। पिछले साल 10 अक्टूबर को उन्होंने कांग्रेस मुख्यालय में भरे प्रेस कॉन्फ्रेंस में पत्रकारों से पूछ लिया था कि आप में से कितने दलित, पिछड़े और आदिवासी हैं।
इस कमरे में दलित कितने हैं?
देखिए, ये मजा देखिए, इस कमरे में ओबीसी कितने हैं, हाथ उठा के दिखा दीजिए, देखिए मजा। नहीं, वो आप कैमरामैन है भैया, आपकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं इनकी बात कर रहा हूं। तो ये सवाल है।
इस पर वहां मौजूद पत्रकारों को काठ मार गया था, क्योंकि वहां मौजूद दर्जनों संवाददाताओं में से कोई भी दलित, पिछड़ा या आदिवासी नहीं था। कैमरामैन भी केवल एक था जो पिछड़े तबके से आता था। इसीलिए राहुल गांधी बार-बार जाति जनगणना की मांग भी करते रहे। संसद के बजट सत्र में भी जब भाजपा के सांसद अनुराग ठाकुर ने उन्हें बदजात कह दिया था, तब भी उन्होंने कहा था कि मैं गारंटी देता हूं जातीय जनगणना को आप रोक नहीं पाएंगे।
बात मत भूलिए, जाति जनगणना को हम यहां पास करके दिखाएंगे।
राहुल गांधी पहले नेता हैं जिन्होंने जातीय विविधता और भागीदारी के मुद्दे को देश का सबसे बड़ा मुद्दा बना दिया है। राहुल के इन्हीं तेवरों की वजह से नरेंद्र मोदी को यूपीएससी में लेटरल एंट्री के जरिए आरक्षण की हत्या करके 45 पदों पर निकाली गई भर्ती को रद्द करने पर मजबूर होना पड़ा। लेकिन सवाल है कि मीडिया वाले गिद्ध इस पर कब सोचेंगे। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर लीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। हमारा ट्विटर हैंडल है Article19 अंडरस्कोर इंडिया, मेरा ट्विटर हैंडल है नवीन जर्नलिस्ट। नमस्कार।